नमस्कार, मैं हूं माही सिंह और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। बीते लोकसभा चुनाव में कई छोटे दलों को झटका लगा, जिसमें pallavi patel का भी नाम शामिल है। आपको बता दें, pallavi patel 22 प्रत्याशियों को मैदान में तो उतारती हैं, लेकिन एक भी प्रत्याशी जीत नहीं दर्ज कर पाता। वहीं akhilesh yadav का साथ छोड़कर pallavi patel ओवैसी के साथ गठबंधन में चली जाती है। ओवैसी के साथ भी उनको जाकर बड़ा झटका लगता है। चुनाव चिन्ह को लेकर जिस तरीके से pallavi patel और ओवैसी में तनातनी देखने को मिली थी, इसके बाद माना जा रहा था कि pallavi patel अब दूसरी पार्टी का रुख कर सकती हैं। आखिरकार वो पार्टी कौन सी होगी? क्या pallavi patel फिर से चंद्रशेखर आजाद या फिर मायावती का रुख कर सकती है? हालांकि बीच में मायावती के साथ जाने के लिए pallavi patel बिल्कुल तैयार थी, लेकिन मायावती ने उनको दरकिनार कर दिया था। ऐसे में चंद्रशेखर आजाद रावण की बात करें तो उनके साथ pallavi patel के जो रिश्ते हैं वो काफी बेहतर माने जाते हैं। ऐसे में pallavi patel अपने राजनीतिक भविष्य को सुधारने के लिए क्या अब चंद्रशेखर आजाद का दामन थामेंगी या फिर ओवैसी के साथ ही आगे अपनी राजनीतिक जो एक चुनौती है उसको पूर्ण करती हुई नजर आएंगी। इसके साथ ही कुछ दिन पहले जब योगी आदित्यनाथ से मुलाकात करती हैं, ये अटकलें लगाई जाने लगी थी कि pallavi patel अब भारतीय जनता पार्टी का रुख करेंगी, वहां पर केशव प्रसाद मौर्य और अनुप्रिया पटेल को टक्कर दे सकती हैं। क्या वाकई में ऐसा कुछ होने वाला है या नहीं, आज इन्हीं मुद्दों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ आश्रुति मौजूद हैं। आश्रुति, क्या लगता है कि जिस तरीके से pallavi patel इतनी पार्टियों में लगातार बदलती हुई नजर आती हैं, पहले ओवैसी के साथ, फिर akhilesh yadav, फिर चंद्रशेखर आजाद, मायावती का रुख करना, फिर भारतीय जनता पार्टी में योगी आदित्यनाथ के साथ मुलाकात करना, किस तरीके का समीकरण देख रही हैं?
देखिए, कहीं ना कहीं बात अगर pallavi patel की की जाए तो मौजूदा स्थिति में सिराथू से pallavi patel विधायिका जरूर हैं, लेकिन साल 2022 में विधायिका बनने के बाद akhilesh yadav ने जिस तरह से अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं एक तरह से pallavi patel को मौका धीरे-धीरे कम देना शुरू कर दिया था, जिसके वजह से इस बार साल 2024 के लोकसभा चुनाव में pallavi patel से akhilesh yadav ने दरकिनार कर दिया था। आप देखें कहीं ना कहीं उनकी पार्टी अपना दल कामेरावादी की जो स्थिति है वो इस वक्त ऐसी है कि अगर कोई भी दल उनको आकर ऑफर देता है तो pallavi patel खुशी खुशी हाँ कर देंगी। कारण ये बनेगा क्योंकि pallavi patel को चाहिए किसी पार्टी का चुनाव चिन्ह, जिस पार्टी के चुनाव चिन्ह पे वो कहीं ना कहीं आने वाले उपचुनाव की बात कर लीजिए या फिर अब उत्तर प्रदेश में 2027 में होने वाले विधानसभा चुनाव की बात कर लीजिए, pallavi patel चुनाव लड़ना चाहती हैं। और इसके लिए pallavi patel आखिर क्या रणनीति बना रही हैं, ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि इस समय इस मौजूदा स्थिति में pallavi patel के पास किसी भी पार्टी का चुनाव चिन्ह मौजूद नहीं है जिसके तहत जिस पार्टी के चुनाव चिन्ह पे वो लड़ती नजर आए। क्योंकि इस वक्त pallavi patel आप देखिए ना तो गठबंधन की ओर कहीं ना कहीं अपना रुख मोड़ रहे हैं, हालांकि कयासों का दौर कह रहा है कि जिस हिसाब से pallavi patel को एक डर है कि सिराथू से जो वो विधायिका के पद पर इस वक्त हैं वो विधायिका का पद उनसे छीना जा सकता है या फिर उस, उस पद से pallavi patel को मजबूरन इस्तीफा देना पड़ सकता है। akhilesh yadav के कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो दबाव में, समाजवादी पार्टी के दबाव में, लेकिन अगर दबाव में आकर pallavi patel अपना जो एक उनकी जो एक, एक वो एक तरह से कह सकते हैं जो भूमिका है या फिर जो एक हिस्सेदारी है समाजवादी पार्टी में, अगर वो छोड़ती नजर आएंगी तो pallavi patel के बहुत बड़ा झटका होगा। और आप देखिए हाल ही में जो योगी आदित्यनाथ से मुलाकात कहीं ना कहीं पल्लवी करती नजर आई थी, उसका कारण यही था कि अगर एक, एक तरफ से अगर pallavi patel को झटका लगता है तो कम से कम भारतीय जनता पार्टी के जो दरवाजे हैं वो पल्लवी के लिए खुले रहे और इसी के चलते योगी आदित्यनाथ से उनकी मुलाकात हुई थी। भले ही आप देखें मुलाकात की तस्वीरें सामने नहीं आई, लेकिन मुलाकात हुई थी, ये कहीं ना कहीं औपचारिक तौर पर खबरें सामने आई थी।
जी बिल्कुल, ऐसे में अब माना ही जा रहा है कि pallavi patel अब आने वाली जो राजनीतिक जर्नी है कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आजाद के साथ पूरी करते हुए नजर आ सकती हैं। वहीं अगर मायावती के साथ वो गठबंधन में जाती हैं तो जाहिर तौर पर उनको फिर अपना खोया हुआ जनाधार मिल सकता है। लेकिन अगर चंद्रशेखर आजाद आते हैं, दोनों युवा चेहरे हैं, ऐसे में कहीं ना कहीं वो, अ, दलित वोट बैंक या पीडीएम के नारे पर जिस तरीके से काम करती हैं, कहीं ना कहीं वो उनको वापस मिलता हुआ नजर आएगा। ज-, और akhilesh yadav का पीडीए का जो नारा है कहीं ना कहीं उसको फेल करती हुई भी दिखाई दे सकती है। फिलहाल देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले दिनों में pallavi patel आखिरकार किसका दामन थामेंगी, वो भारतीय जनता पार्टी या चंद्रशेखर आजाद होंगे। आपको क्या कुछ लगता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा NEXT9NEWS पर।